Snake plant को ग्रो करते वक्त आपको कुछ ऐसी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए जो बहुत ही बेसिक है, लेकिन फिर भी लोग उन बेसिक चीज़ों को गलतियाँ करते हैं प्लांट में और उनका जो प्लांट है वो अच्छी तरीके से ग्रोथ नहीं करता या कुछ ना कुछ बीमारियाँ पौधे में लग जाती हैं। तो उन्हीं चीज़ों के बारे में इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। मेरा नाम अक्षय है और मैं आप सब लोगों का राइट गार्डनिंग यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूँ। देखिए, ये वाला जो Snake plant आप देख रहे हैं इसको मदर इन लॉ टंग भी बोलते हैं, अलग अलग नाम से इसको बुलाया जाता है, सेंसिवेरिया भी बोला जाता है इस प्लांट को। अगर आप नर्सरी में जाएंगे और इन तीनों नामों से अगर बोलेंगे तो आपको ये पौधा आराम से मिल जाएगा। इंडोर बहुत ग्रो किया जाता है ये प्लांट, लेकिन मैंने अगर सच बताऊं तो ये पौधा बाहर रखा हुआ है, लेकिन ऐसी लोकेशन पे रखा हुआ है जहाँ पे छाया आती है, कोई बहुत ज़्यादा तेज धूप नहीं आती। सुबह की एक घंटे की धूप इसको मिल जाती होगी, वही आई थिंक इस प्लांट के लिए बहुत है। इंडोर काफ़ी अच्छा ग्रो करता है प्लांट, काफ़ी लोग इसको एयर प्यूरिफाइंग प्लांट भी मानते हैं, हवा को साफ करता है, ये जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो सारे दूर करता है। तो काफ़ी लोग अपने कमरे में एक Snake plant तो रखना प्रेफर करते हैं और इसलिए आपको भी रखना चाहिए, क्योंकि आजकल जैसे कि हम शहरों में रहते हैं तो पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो रेकमेंड करूँगा कि ये पौधा एटलीस्ट आप चार पौधे हर कमरे में या जितने भी कमरे आपके घर में हैं, एक एक कमरे में एक पौधा ज़रूर रखें। तो चीज़ें बता देता हूँ जिन जिन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले इसकी लोकेशन, इसकी लोकेशन जैसे कि मैंने बताया मैं इसको बाहर ग्रो कर रहा हूँ, तो आप बाहर अगर ग्रो करना चाहते हैं तो ऐसी लोकेशन पे रखिए जहाँ पे छाया पड़ती हो। तेज़ धूप में रखेंगे तो ये पौधा खराब होना शुरू हो जाएगा। इसकी जो ये डार्क ग्रीन कलर आप देख रहे हैं लीव्स का, ये लाइट होना पड़ा पड़ जाएगा, येलो होना शुरू हो जाएगा। ये सारा का सारा जो कलर है इसका ड्राई आउट हो जाता है, ब्राउन होनी शुरू हो जाती है लीव्स Snake plant की। दूसरी चीज़ों का जो ध्यान रखना है वो है इसका पॉट साइज। मैंने ये पॉट साइज एक वैसे गलती करी थी, ये थोड़ा सा छोटा पॉट साइज रखा था। अब इसकी रिपॉटिंग का टाइम आ गया है। ये आठ इंच का मिट्टी का गमला है, लेकिन अगर आप Snake plant को ग्रो करना चाहते हैं तो मैंने वैसे तो इसमें सिर्फ दो प्लांट लगाए थे, लेकिन ये इतनी जल्दी रीग्रो करता है और इसके बहुत सारे छोटे छोटे प्लांट आसपास आते हैं, तो ये दो प्लांट से अभी पता नहीं कितने छः सात दस बारह प्लांट हो गए हैं और अब इनको मैंने रिपॉट करके इनको अलग अलग करना पड़ेगा और अलग अलग गमलों में लगाना पड़ेगा। तो मैं प्रेफर मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप थोड़े बड़े गमले को चूज करें अगर Snake plant को ग्रो कर रहे हैं। वैसे छोटा भी अच्छा है, थोड़ा घना लग रहा है, देखने में सुंदर लगता है, तो इसकी पॉट साइज पे भी काफ़ी ध्यान देना है आपको। तीसरी और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वाटरिंग। अगर इसमें ज़रूरत से ज़्यादा पानी दे दिया तो ये पौधा जड़ना मलना मरना शुरू हो जाता है, इसकी जो जड़ें हैं वो गलना शुरू हो जाती हैं। तो इसमें उतना ही पानी दीजिए जितना रिक्वायर्ड है। आप इसमें देखेंगे कि इसकी जो मिट्टी है देखिए कितनी ड्राइड आउट है और फिर भी जो लीव्स है, लीव्स में कोई स्ट्रेस का साइन नहीं है। तो ये मैंने जानबूझ के ऐसा किया हुआ है कि इसका जो ये प्लांट है ये ड्रॉट टॉलरेंट प्लांट होता है, इसमें बहुत ज़्यादा पानी अगर देंगे तो उल्टा खराब हो जाता है ये प्लांट। तो इसलिए इसमें उतना पानी दीजिए जितना रिक्वायर्ड है। थोड़ा सा बीच में अगर वाटरिंग में ये ड्राई आउट भी हो रहा है तो कोई परेशानी नहीं है, बहुत बढ़िया तरीके से ये प्लांट चलेगा। आप जैसे देख सकते हैं इस प्लांट की क्या ज़बरदस्त ग्रोथ हो रखी है, मैंने आपको अंदर से भी दिखाता हूँ। देखिए पूरा घना हो रखा है, लीव्स ही लीव्स है।
अब बात करता हूँ मैं इसमें कौन सा फर्टिलाइजर आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई भी वेल बैलेंस फर्टिलाइजर यूज़ कर लीजिए। पॉटिंग मिक्स बनाते टाइम कोई भी ऑर्गेनिक मैन्योर यूज़ कर लीजिए। गाय के गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट बेस्ट रहेगा, क्योंकि ड्रेनेज और थोड़ी सी लूज सॉइल चाहिए होती है, अच्छी चाहिए होती है इस प्लांट को। और अगर आप बाई चांस ओवर वाटरिंग कर देते हैं तो वो एक्सेस वाटर ड्रेन आउट भी हो जाता है, तो जो मिट्टी है वो सौगी नहीं रहती, कीचड़ कीचड़ जैसी मिट्टी नहीं बनती, तो प्लांट बड़ा ठीक रहता है, उस स्ट्रेस को लगभग झेल जाता है। दूसरा जो फर्टिलाइजर है वो मैं बता रहा हूँ, एक फास्ट रिलीज फर्टिलाइजर है जिसको हम एनपीके कहते हैं। कोई भी इक्वल रेशो का 19 19 19 या 20 20 20 रेशो का जो फर्टिलाइजर है एनपीके का वो यूज़ कर सकते हैं। हर 15 से 20 दिन में 100 से 150 एमएल जो फर्टिलाइजर है वो तैयार करके आप पानी में यहाँ पे डायरेक्टली सॉइल में भी दे सकते हैं और ऊपर आप लीव्स पे भी स्प्रे कर सकते हैं। अगर आप इंडोर्स इसको ग्रो कर रहे हैं तो डायरेक्टली सॉइल में दे दीजिए, कोई बहुत ज़्यादा इशू की बात नहीं है। अगर इसको ऊपर स्प्रे करना है तो बाहर ले जाइए, स्प्रे कर दीजिए, बस इसकी सारी फर्टिलाइजर की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। और बहुत ज़्यादा कोई केयर करने वाला प्लांट नहीं है इसमें। वैसे फ्लावर भी आता है, लीव्स के बीच में से फ्लावर आता है, ये अभी उतनी मेच्योरिटी स्टेज में नहीं पहुंचा पहुंचा इसलिए अभी फ्लावर इसमें नहीं आ रहे। लेकिन काफ़ी लोग पूछते हैं कि Snake plant में फ्लावर आते हैं कि नहीं आते, तो मैं हाँ बताता हूँ, आते हैं, Snake plant में फ्लावर्स आते हैं, लेकिन अभी थोड़ा सा मेच्योरिटी स्टेज नहीं है, तो इसलिए जैसे कि मैंने बताया अभी नहीं आएंगे, थोड़े टाइम बाद आ जाएंगे। प्रोपगेशन इसकी वैसे तो आसान होती है, ये पत्ते काट के ही प्रोपगेट कर दिए जाते हैं और उसमें से नया प्लांट बन जाता है। उसके ऊपर भी एक नई वीडियो बनाऊंगा, और अभी तो ये बेसिक चीज़ें मैं बता रहा हूँ आपको जो ये वीडियो में आपने ध्यान रखना है, जो मैं अपने Snake plant को लेके। और एक और फर्टिलाइजर आता है वो है लिक्विड सीवीड फर्टिलाइजर, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। कोल्ड कंप्रेस्ड फॉर्म में आता है वो फर्टिलाइजर, कॉन्सेंट्रेट होता है। एक एम एल कॉन्सेंट्रेट लेना है, एक लीटर में डाइल्यूट करना है, उसको अच्छे से मिक्स करना है, और जब वो फर्टिलाइजर तैयार हो जाए तो 100 से 150 एम एल हर 15 से 20 दिन में यहाँ पे डायरेक्टली सॉइल में भी दे सकते हैं और ऊपर स्प्रे भी कर सकते हैं। इसमें एप्सम सॉल्ट भी आप यूज़ कर सकते हैं। एप्सम सॉल्ट का क्या है, एक चम्मच लेना है, एक लीटर पानी में एप्सम सॉल्ट को डालना है, मिलाना है। जब वो पानी तैयार हो जाए तो थोड़ा सा ऊपर लीव्स पे आप स्प्रे कर दीजिए। उस पर होता क्या है, जो ये लीव्स का ग्रीन ग्रीन कलर है ये इंटैक्ट रहता है, जाता नहीं है, और ओवरऑल जो भी एप्सम सॉल्ट के न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो आपके Snake plant को मिल जाते हैं और बहुत अच्छी तरीके से ये ग्रोथ करता है और काफ़ी घना घना रहता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए अगर आप Snake plant को ग्रो कर रहे हैं अपने घर में, चाहे बाहर या इंडोर्स। अगर इन चीज़ों को फॉलो करेंगे अपने प्लांट में तो प्लांट बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ करेगा, बहुत बढ़िया तरीके से ग्रोथ करेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक comment शेयर जरूर कर दीजिए, और अगर इस वीडियो के बारे में कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ comment करके बताइए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा। अगर ये वीडियो आपका कोई और, आपका, अगर ये प्लांट आपका कोई और दूसरा फ्रेंड भी ग्रो करता है तो उसके साथ भी वीडियो शेयर करिए ताकि वो भी इस प्लांट को ग्रो करे ठीक से। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए friends. Thank you, good bye.